स्पोर्ट्स राइटर है और इस की मैं कहूंगी के फाउंडर है इस इस पूरी जो ये सेटप है खेलो खवातीन का हदील अबैद वो हमारे साथ मौझूद है सबसे बहुत तो वेलकम तो गेमसेट मार्च कितने ताइम फ्रेम से आप ये रीगुलारी में करवारे है सफिया हमने शुरू किया था 2026 में रम्चान में वह हमारा पहला रम्चान था और वी थाथ की ये जरी सिरू किया था देन शुरू किया था धें रहसाल थी इसको करते गए हमने एक अन्यूल के रम्जान में रात को टेप बॉल का विमन्स टौनमें होगा और फिछले दो साल से कोविट की वज़ा से 2020 और 2021 में जो ग्राउंस बन थे तो हम नहीं कर पाए और अगैन अब थैंक्फ़ली लग रहा है के कोविट जो है काफी बेहतर इसकी स्टूएटियोशन हो गई था सो वे अगैन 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 के एस साल हम दोबारह एस खेलो हवातीन टौनमें को करें और अगैं थाइप खेलने के लिए है अदील थिससफ अदील अद आपका मैं अभी प्रो मॉशनल आपने एक पोस्टर बनाया वाए So you are inviting registration for that. So, अभी वहारीदी वारा प्रेस्तरान है वांतो पार्तिक्राम बेखरी हैं काथ ओत्सक्राइब कर्फार्ण से इस डिए पर्तिक्रान यहिंगा है So do you register the team or the individual players or do you make the team out of that? How does the tournament format work? So it works both ways. एक तरीका है If you have a team that is ready made then you can register as a team. Right. But the second way is that और कितनी तीम्स हैं इस पुरे टोर्नमेंट में, अगर में आप तक बात करूं, किया number of teams बड़ी हैं, जादा आपको लड़कियां इंट्रॉस्टेट दिखी हैं थेलने के लिए? Absolutely, 2016 में जब हमने शुरू किया था, तो we had no idea कि लड़कियां आएंगी रात को रमदान में टेप बॉल क्रिकेट खेलने के लिए कि लड़कों की क्रिकेट खेली जाती है, बड़कियों का टेप बॉल, नाइट क्रिकेट इस रही रार था, तो जब हमने शुरू किया था, तो 2016 में हमने कि लिए अप्राट गोड़किया था, तो कि लिए गार था, तो कि लिए था, बसमान अग्या किया था, यह था रही मोड़कियों। तो विए देखरा में लिए खाड़ बाद होई है and the green looks amazing. So good luck Hadeel for this tournament. So how's the registration? Has the registration started or how's the registration going? The registration started, it started about five days ago or six days ago and we've got a very good response. A lot of girls have registered, a lot of girls have inquiries, a lot of parents have called us to inquire about it. Especially when girls are cricket, it's a very community based cricket. you know everybody's parents, siblings, all involved in this, so we've gotten a great response so far and we're hoping that you know inshallah this this can be an even bigger tournament than the one that we've done before and maybe next year you know we can get some teams from Lahore and other cities also to fly down and really make it a tape ball extravaganza. बिर्कुल जी मतलब खेलो खवातीन ये tape ball tournament है जो के खेला जाएगा रम्दान में night cricket खेली जाएगी 14th 15th and 17th April को आपने register करवाना है तो आप भी करवा सकते हैं, आपने अपनी बीटी को register करवाना है तो आप भी करवा सकते हैं but this is so encouraging के हदील आप बतारी हैं के parents call करके और वो बात कर रहे हैं which means के एक shift, एक change आ रहा है जिस पे बहुत लोग अपने-पने अपने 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 criteria से जो है, they are fighting for it obviously जिस तरह आपने का गली में निकल के लड़कियों के लिए खेलना बहुत मुश्किल है so you have given them that secure environment and that that close environment जहां पर वो comfortably उनके parents उनको भेच सके और खेल सके हैं और जब हम बात करते हैं कि यह जब अरेंज करते हैं इतना आसान नहीं होता एक tournament अरेंज करना, so how do you manage all these sponsors, finances, यह सारा कुछ कैसे है you know it's tough, I would not say that it's so much easier because I think काफी ताइमों से लग रहा था के women's cricket was almost like a charity sort of a situation जब हमने 2016 में शुरू किया था, so it was kind of you know, के अच्छा आप लोग लड़कियों का tournament कर रहे हैं, they weren't that level of excitement wasn't there I think up as the years have gone by, ज्यादा लोग विमन्स की cricket पे awareness शुरू हो गई ज्यादा कमपनी जो हैं बाक करने कोशिश कर रहे हैं, so you know we've definitely been lucky के हमारे पास sponsors आये हैं हर साल, you know we've never had a year so far जहां you know we've not found companies who aligned with our interest, companies हैं जो इंटेस्टे हैं, you know and only I mean हम जो भी करते हैं in terms of खेलो cricket and खेलो खावतीन, we try to give back as much as possible to the girls and I think Ramadan के tournament में हम maximum prizes देते हैं, cash prizes देते हैं for the winners and runners-up team, kits देते हैं, we try and create as much of a professional environment as we possibly can keeping in mind कि literally amateur tapeball में कोई भी अटके आसकता है खेलने के लिए and I think that's the encouraging part. And Hadeel, is there any registration fee, कुछ पैसे देने पड़ते हैं अपना पो रिजिस्टर करवाने के लिए or it's free? If there is a registration fee, the registration fee is 1,000 rupees per player and the reason why we do the registration fee is it's almost like a security, के अगर आपने रिजिस्टर किया है and you've given it that means you're going to show up. Because we've had experiences in the past when it's been completely free and what we've noticed is that obviously last minute you can have dropouts, you can have situations, this sort of helps create it and make it more of a professional environment. पिर्कुल जी, Hadeel, मतलब जबर्दस, बहुत जबर्दस तिक आपका इनिशिएटव और जितने ताइम से आप इसको लेकर चल रही हैं, good luck to you and I hope के ये खेलोग खवातीन जो है, ये इस दफाह और जयादा successful हो पिछले सारे जो आपके seasons हुए है उसके मुकाबले में but thank you, thanks a they register and they have fun, our kilo cricket that's basically what we're all about, good luck, good luck, good luck, good luck, Hadeel, thank you, very much, thank you